हेलो व्रिवन वेलकम बैग तू मैं चैनल तो फाइनली मिंत्रा ने वन रूपीज डील कल से स्टार्ट कर दिये जिसमें एक टैक काज अलाया था और बहुत लोगी ने इस टैक के काज एल को आडर किया था और मैंने भी इसमें से एक टैक काज अलाडर किया है तो इसका मैंने एक मिनिट था तो मैंने एप ओपन करके रखा था यहां उपर आप देखिए फ्लोटिंग क्लॉक में एक बच के उनसाट मिनट और करीब इन तीस सेकेंड पहले मैंने एप ओपन कर लिया था और मैंने ऐसे चेक कर रही थी इस बैनर के इंदर जाके की प्रोड़क्ट तो इस चाहर समय भी है और मैं जब देखिना तो प्रड़क्ट पहले सी एक रुपे का था मतलब सेल एक मिन पहले ही स्टार्ट हो गई थी तो जैसी मुझे प्रड़क्ट एक कर अगर करके प्लेस अर्ट रूपे किया और फिर इसके बाद एड्रिस सेलैक्ट करके पैम्ट क तो यहां पर COD करने पर अब जो मिंत्रा है वो ना 10 रूपीज एक्स्टर ले रहा है लास्ट टाइम 5 रूपीज लग रहे थे बट इस टाइम 10 रूपीज लग रहे हैं उसके बाद यह कैप्चा फिल करके मैंने कंटिन्यू पर क्लिक किया और यह मेरा 1 रूपीज का और कंफर्म हो गया तो यहां पर इसके बाद में फिल से चैक कर रही थी कि अभी प्रोडक्ट है यह नहीं एक रूप्ए में तो यहां पर आप टाइम देख सकते हैं दो बच के दो मिन अठाए सेकिंड हो रहे हैं और आप अभी भी 1 रूपी में ही 11 तो आप थोड़ा टाइम ले रख लेना जैसे एक रुपे का 100 होगा उचे प्लेस और कर देना और आप सिर्फ एक ही कौंटिटी में और कर सकते हैं लास्ट सेल में दो कौंटिटी और कर सकते थे जो प्राइज है वो 31 रुपीज करने पर लग रहे हैं लास्ट टाइम 22 या 21 लग रहे थे और इसी तरह से अगर आप पेमेंट करोगे तो आपका 21 में होगा 20 रुपीज तो आपको देना ही देना है convenience fees चाहे आप insider हो या नहीं हो उसके बाद जो 10 रुपे वो handling fees लगा रहे हैं मिंत्रा लास्ट टाइम 5 रुपीज लगती थी handling fees और इस टाइम 10 रुपे ले रहे हैं और अगर आपको न सिर्फ एक रुपे में ही product चाहिए तो आप किसी new number से login करके इसको order करेंगे न तो convenience fees नह handling fees देनी होगे और अगर आप online payment करते हैं तो में भी आपका एक रुपे में ही order हो जाए तो यह थी आज की वीडियो आयोप आपको समझ आ गया होगा कि कैसे order करना है और किस तरह से एक मिंट पहले order करना है तो अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप comment करके पूश सकते हैं